Hello everyone, Ritu Khanna good life में आपका स्वागत है। आज मैंने बनाई है Plum Sauce और इस Plum Sauce का आप इस्तेमाल कर सकते हैं चटनी के तौर पर, जैम के तौर पर, और आप इसका जूस भी बना सकते हैं जो बहुत बढ़िया रहता है। तो आइए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। Plum Sauce बनाने के लिए मैंने लिए हैं आलू बुखारे और उनको एक पैन में डाल दिया है। अब मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच पानी, जिससे कि यह नीचे पैन के साथ लगे नहीं और आसानी से पक जाएँ। अब हम इन्हें ढक देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। अब मैं इनको ढक रही हूँ और पाँच से छः मिनट के बाद चेक करूँगी। पाँच से छः मिनट के बाद हम इनको चेक कर रहे हैं तो ये देखिए एकदम सॉफ्ट हो गए हैं और इनका जूस बाहर आ चुका है। अब हम लगातार चलाते हुए इन्हें पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाएंगे। पंद्रह से बीस मिनट के बाद ये एक थिक Sauce बन जाएगी। तो फ्रेंड्स देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं और ये एक थिक Sauce बन चुकी है। अब हम इनको छान लेते हैं और इनके सीड्स बाहर निकाल लेते हैं। अगर आप चाहें तो पहले काट कर सीड्स निकाल सकते हैं। अब हम इनके सीड्स निकाल रहे हैं। तो सीड्स हमने निकाल लिए हैं और जो पल्प है, अगर आप चाहें तो उसे मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं और स्मूथ कर सकते हैं, पर मुझे ऐसे ही पसंद है। अगर आप चाहें तो इसे मिक्सी में चलाकर और स्मूथ कर सकते हैं। अब मैं वापस से इसको जूस में मिक्स कर रही हूँ। ये जो पल्प है इसको मैंने जूस में मिक्स कर दिया है और पैन में डाल दूँगी। देखिए सारा मिक्सचर मैंने पैन में डाल दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ Sugar, साथ में डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच Dalchini powder फ्लेवर के लिए। अब तीन से चार मिनट तक हम इनको पकाएंगे लगातार चलाते हुए और हमारी Sauce तैयार हो जाएगी, जो बहुत बढ़िया रहती है। आप इसको चटनी के तौर पर इस्तेमाल करिए, इसका जूस बनाइए या फिर जैम के तौर पर, जो काफ़ी Healthy रहती है, और आप इसको बिना Sugar के भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी जो Sauce है वो बनकर तैयार हो चुकी है, जो बहुत बढ़िया बनी है और काफ़ी फ़ायदेमंद भी होती है। तो फ्रेंड्स आपको यह मेरी छोटी सी वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी होगी, ऐसी आशा करती हूँ। Thank you.